चंद्रियान 3 ने एक बार फिर से चौकाने वाली जानकारी भेज कर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। अब पूरा देश चंद्रियान 3 को भूल ही चुका था। लेकिन तभी इसरों के वैज्यानिकों ने एक ऐसा खुलासा किया जिसे सुनकर फिर से पूरी दुनिया में भारत का डंका बजने लगा। चार सितंबर का दिन भारत के चंद्रियान 3 मिशन का चांद पर आखरी दिन था। क्यूंकि चार सितंबर के दिन चंद्रियान 3 के विक्रम लेंडर को स्लीप मोड में डाल दिया गया था। लेकिन अब भी विक्रम लेंडर ने स्लीप मोड में ही इसरों के वज्यानिकों को ऐसी जानकारी भेजी है जिसे सुनकर जापान और अमेरिकन स्पेस एजंसी नासा भी हैरानी में पढ़ गए है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर हमारे चंद्रियान तीन ने ऐसी कौन सी जानकारी भेजी है जिससे एक बार फिर से भारतिय स्पेस एजंसी इसरो चर्चा में आ गई और क्या ये खोज भारत को एक सुपर पावर बना सकती है इन सब जानकारी के लिए वीडियो को अंध तक जरूर देखना दोस्तों आज ही नहीं बलकि इसरो के वैज्यानिकों ने विक्रम लैंडर को स्लीप मोड में डालने से पहले एक और कमाल करके पूरी दुनिया को चौंकाया था इसमें चंद्रियान 3 के विक्रम लैंडर के चारों थ्रस्टर्स यानि इंजन को चालू करके इसे 30 से 40 सेंटी मीटर उपर की तरफ उठाया गया और उसके बाद इसकी जगह को चेंज करके इसे दूसरी लोकेशन पर लैंड कराया और ये काम इतना आसान है नहीं जितना हमें लग रहा है बलकि धरती से करीब 4 लाक किलो मीटर दूर किसी दूसरी दुनिया में पड़े किसी अंतरिक्ष यान की जगह चेंज करना अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है इसी बीट जापान ने चांद की जानकारी जुटाने के लिए अपने मून मिशन को 7 सितंबर के दिन सफलता पूरवक लांच कर दिया है लेकिन जापान के चंद्रियान के मिशन को चांद के किसी गड़े में सफलता पूरवक लैंडिंग करना है क्योंकि आज तक किसी भी देश ने चांद के गड़े में लैंडिंग नहीं की है और अगर ऐसा जापान कर लेता है तो चांद के गड़े में लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन जाएगा आपको जानकारी के लिए बता दे कि चंद्रियान 3 के लैंडर को दुबारा से उड़ने के लिए नहीं बनाया गया था बलकि इसका एक ही मकसद था कि चांद की सतह पर सौफ्ट लैंडिंग करना और उसके बाद वहां की जानकारियां जूटा कर डिजिटल डेटा के रूप में प्रिथवी परबै ये वैग्यानिकों के पास भेजना दोस्तो यह भारत के लिए एक बहुत बड़ी एतिहासिक जीद है क्योंकि ऐसा एतिहास में किसी भी देश ने नहीं किया था जबकि हमारे भारत देश के कुशल वैग्यानिकों ने चंद्रियान के लैंडर को कुछ मीटर की उंचाई पर उपर की ओर उडाया और फिर उसकी जगह को चेंज करके दूसरी जगह पर उसकी सफलता पूर्वक लैंडिंग भी कराई इसी के साथ हमारे चंद्रियान के प्रग्यान रोवर ने चांद की धरती पर ऑक्सीजन का भंडार भी खोज निकाला ये एक्सीजन चांद पर वायुमंडल में मौजूद नहीं है बलकि यह चांद की जमीन के नीचे बने गड़ो में मौजूद है चांद पर ऑक्सीजन का पाया जाना हम मनुश्यों के लिए किसी खजाने से कम नहीं है क्योंकि आपको पता ही होगा कि जीवन की उत्पत्ती के लिए ऑक्सीजन कितनी ज्यादा उपयोगी है हालांकि चंद्रियान तीन ने चांद पर ऑक्सीजन के अलावा और भी कई सारे तत्वों की खोज की है जिनमें सल्फर, अल्यूमिनियम, कैल्शियम, आईरन, क्रोमियम, मैगनीज और सिलिकोन शामिल है हमारे चंद्रियान ने चांद पर पहली बार सल्फर की खोज की है इससे पहले किसी भी देश ने चांद की धर्ती पर सल्फर की खोज नहीं की थी चांद पर सलफर का पाया जाना भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है लेकिन दोस्तों, इन सब के बीच विदेशी मीडिया का यह दावा है कि भारत ने अपने चंद्रियान तीन मिशन की बस एक मन गढ़त कहानी बनाई है और कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से चांद के फेक वीडियो का निर्मान कर दुनिया को उल्लू बनाया है लेकिन विदेशी मीडिया की इस बात का जवाब देते हुए भारत के मित्र देश अमेरिका की स्पेस एजनसी नासा ने अपने मून आर्बिटर की मदद से चंद्रियान 3 के लैंडर की एक फोटो ली है जिसे देख कर उन सब को काफी हैरानी हो रही है जो यह कह रहे थे कि चंद्रियान 3 बस एक जूटी कहानी है दोस्तों नासा द्वारा जारी की गई इस तस्वीर में भारत का चंद्रियान एकदम क्लियर दिख रहा है जो की चांद की धर्ती पर अपना सीना ताने खड़ा है दोस्तों इस वक्त चंद्रियान 3 का प्रग्यान रोवर और विक्रम लैंडर स्लीप मोड में है और ये दोनों फिर से 22 सितंबर के दिन अपनी नींद को विराम देंगे और एक बार फिर से उसी जोश और उर्जा के साथ चांद की उस रहस्यमई दुनिया को खोजने के लिए निकल पड़ेंगे इस समय वहां का तापमान माइनस 250 डिगरी सेलसियस के करीब है ऐसे में वैग्यानिकों में इस बात का डर भी चाया हुआ है कि कहीं इस खतरनाक ठंड में प्रग्यान रोवर का कम्प्यूटर सिस्टम फेलना हो जाए क्योंकि दोस्तों माइनस 200 डिगरी तापमान के बाद कम्प्यूटर में लगी चिप्स में एन भी दरारें पढ़ने लगती है ऐसे में हमें इस बात की कोई जानकारी नहीं है कि हमारा प्रग्यान रोवर फिर से जिन्दा होगा या नहीं लेकिन दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में हमारे चंद्रियान तीन मिशन के लिए दुआएं जरूर करना ताकि यह एक बार फिर से दुनिया को यह बता सके कि भारत भी अब एक स्पेस पावर बन चुका है दोस्तों विक्रम लेंडर और प्रग्यान रोवर की बैटरी सौर उर्जा के माध्यम से चार्ज होती है जिसके लिए सूर्य की रोशनी का होना जरूरी है और इस समय चांद के दक्षणी धुरुफ का तापमान काफी ज्यादा कम हो गया है जिससे उसकी बैटरी खराब होने की संभावना भी ज्यादा बढ़ गई लेकिन हमारे वैग्यानिकों का कहना की उन्होंने इसकी बैटरी में काफी ज्यादा एडवांस टेकनोलोजी का इस्तेमाल किया है जिससे वह इतनी आसानी से खराब नहीं होने वाली लेकिन माइनस धाई 100 डिगरी की ठंड को जेल पाना इतना भी आसान नहीं है अगर हमारे प्रग्यान रोवर और विक्रम लैंडर की बैटरी सही सलामत रहती है तो यह एक बार फिर से चांद पर रिसर्च करना शुरू कर देगा और इस बार वहाँ पर हाइड्रोजन गैस की तलाश की जाएगी जो की राकेट फ्यूल का मुख्य तत्व है दोस्तों इस वक्त जो तस्वीर आप लोग अपने मोबाइल फोन पर देख रहे हैं यह तस्वीर विक्रम लैंडर की है जिसे हमारे प्रग्यान रोवर ने अपने हाई रिजॉलूशन कैमरा द्वारा कैप्चर किया है आपको बता दें कि यह तस्वीर उस समय की है जब चांद पर रात होने वाली थी और रोवर वापस लैंडर में जा रहा था इसमें आप देख रहे हैं कि चांद की सतह पर अंधेरा होने के कारण वह कितनी चमकदार दिखाई दे रही है जिस समय चंद्रियान का प्रग्यान रोवर चांद पर रिसर्च कर रहा था तो उस वक्त चांद का तापमान 20 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच था ऐसी कंडिशन में रोवर को जितना समय मिल पाया उसने कई सारे तत्वों की खोज की और वहां के तापमान की जानकारी को वैज्ञानिकों तक भेजा और साथ ही वहां के प्लाज्मा रेडियेशन के बारे में भी स्टड़ी करके विक्रम लैंडर को जानकारी दी अब चांद के दक्षणी धुर्व पर 22 सितंबर के दिन फिर से सूरज उगेगा और सूरज की पहली किरण पढ़ने पर हमारा प्रग्यान रोवर और विक्रम लैंडर दोनों जाग जाएंगे आप सभी लोग चंद्रियान 3 के दोबारा से जागने की दुआएं कमेंट में करते रहे ताकि हाइड्रोजन की खोज की जा सके साथियों इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके और अपने भरो से मंद चैनल को सबस्क्राइब जरू करें और बेल आइकन को आल पर क्लिक करना बिलकुल न भूलें मिलते हैं किसी और knowledgeable वीडियो के साथ वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद